Hello and very very good evening, आप सभी का स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से समग्र बैच में। और आज हम ह्यूमन ज्योग्राफी, मानव भूगोल के एक महत्वपूर्ण अध्याय को पढ़ने वाले हैं, जहां हम बात करेंगे टर्सरी एंड Quaternary, तृतीयक व चतुर्थक क्रियाओं के बारे में। देखिए दोस्तों, जो हमारा लेसन आगे बढ़ रहा है, हम उस लेसन के सीक्वेंस को समझ चुके हैं कि सर हम आर्थिक गतिविधियों के बारे में जानकारी लेने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। और प्रॉपर यहाँ पे जो क्लास हो रही है करंट अफेयर की हो, NCERT हो, आप फॉलो कर लीजिए टेलीग्राम चैनल, यहाँ से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी दोस्तों। ह्यूमन ज्योग्राफी बहुत ही इंपॉर्टेंट है बारहवीं की, आपके मेंस के दृष्टिकोण से, चाहे प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से। और इसी के अंतर्गत आज हम बेसिकली इसका छठा अध्याय जो है इसको हम शुरू कर रहे हैं, जहां हम तृतीयक और चतुर्थ एक्टिविटीज या क्रियाकलापों के बाद में बात करने वाले। ये आपके जो है लेसन की रूपरेखा रहने वाली है दोस्तों। यहाँ पे हमने प्राइमरी एक्टिविटी, प्राथमिक एक्टिविटीज को समझ लिया था, द्वितीयक को भी समझ लिया था। तत्पश्चात आज हम टर्सरी या तृतीयक को समझने की चेष्टा करेंगे। तृतीयक, चतुर्थ, पंचम, जितनी भी एक्टिविटीज आज हम खत्म कर देंगे। तो अगले 20-25 मिनट कुर्सी की पेटी अच्छे से बांध कर बैठ जाइए। और मेहनत को लेकर के एक ही चीज कहूंगा कि सर, जो स्टूडेंट एक लेसन को अंत तक देखे, उसके नोट्स बना ले, सर उससे बेस्ट प्रोडक्टिविटी कुछ नहीं हो सकती। कोशिश कीजिएगा कि एक से दो पेज के अंतर्गत आज की क्लास की समरी आप लिख पाए अपने सहज शब्दों में। तो प्राइमरी एक्टिविटीज आप सभी को पता है, प्राथमिक गतिविधियां कौन सी हुई आपके पास में, जहां पे कोई भी प्राकृतिक संसाधन है उससे रिलेटेड, जैसे खेती कर लिया, खनन कर लिया। द्वितीय सेकेंडरी में क्या आएगा आपके पास में, जैसे आपके पास में खेती का या खनन का जो भी कच्चा माल था उसको बेसिकली आपने मैन्युफैक्चरिंग, विनिर्माण में बेसिकली जो है उद्योगों के माध्यम से अगर कोई कार्य किया तो सेकेंडरी द्वितीयक क्षेत्र है। अब तृतीयक में क्या होगा सर, टर्सरी सेक्टर में सेवाएं आ जाएगी आपके पास में, सर्विसेज आ जाएगी सर आपके पास में, ठीक है, अभी जानेंगे उसके बारे में। फिर Quaternary आता है, ये नॉलेज बेस्ड होता है, है ना, अमेरिका नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी है, साथ सबसे ज्यादा वहां पे Quaternary सेक्टर जो है वह प्रभुत्व में। तत्पश्चात क्विनरी मतलब पंचम, है ना, पांचवा सेक्टर जो है आपके पास में, यहाँ पे इंटेलेक्चुअल बेस्ड जो है माइक्रो लेवल डिसीजन मेकिंग होती है। सो ये तमाम चीजों के ऊपर हम सबसे ज्यादा फोकस करने वाले हैं। आज की क्लास का शीर्षक है, उसके अंतर्गत हम बेसिकली इन बाकी टर्सरी, Quaternary और क्विनरी, इन तीन एक्टिविटीज के बारे में जानकारी लेंगे। तो सबसे पहले है तृतीयक सेवाएं दोस्तों। क्या होती हैं तृतीयक सेवाएं? मतलब आपके पास में जो सेवाएं दी जाती हैं उसके बदले आपको क्या है, कोई कौशल है आपका, जैसे आप स्वास्थ्य सेवा दे रहे हैं, डॉक्टर हैं, कंपाउंडर है, कोई कोई टीचर है, जैसे मैं अभी आपको एक क्या दे रहा हूं आपके पास में, ये टर्सरी सर्विसेज आती है, जैसे मैं शिक्षा दे रहा हूं आपको, टीचिंग जो है करवा रहा हूं। तो अच्छा, कोई कानून है, कोई लॉयर है आपके पास में, ठीक है ना, कोई प्रशासक है, जैसे कोई ias अधिकारी है, कोई प्रशासनिक अधिकारी, कोई पुलिस अधिकारी है। अच्छा, कोई मनोरंजन है आपके पास में, है ना, कोई हीरो है, कोई हीरोइन है, कोई सिंगर है, ये इत्यादि जो पेशेवर लोग हैं, जिनको उनके पेशे का कौशल आता है, प्रोफेशनल स्किल्स है उनके पास में, है ना। अब ये लोग बेसिकली जो है आपके पास में इनको थोड़ा व्यावहारिक प्रशिक्षण दे दिया जाता है और अपनी सेवाओं के बदले ये फिर भुगतान प्राप्त करते हैं, राइट। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि सारे के सारे जितने भी तृतीयक गतिविधियाँ होती हैं इसमें कुशल श्रमिकों की आवश्यकता होती है, पेशेवरों की आवश्यकता होती है, प्रशिक्षित जो विशेषज्ञ है उनकी आवश्यकता होती है, सलाहकार है, कंसल्टेंट है, सेवाएँ देने वाले हैं, वो तमाम तृतीयक क्षेत्र में आते हैं। इसके जो क्रियाकलाप हैं आपके पास में वो उत्पादन में और विनिमय में दोनों शामिल होते हैं। मतलब इसमें आप चीजों को बनाते भी हैं, उत्पादन भी करते हैं, जैसे टर्सरी में कर रहे थे आप देखने की कोशिश करें, जैसे उत्पादन में उन सेवाओं का प्रावधान शामिल होता है जिनका उपभोग किया जाता है, जो कंज्यूम की जाती है, जैसे हॉस्पिटैलिटी हो गया, चिकित्सा हो गया, शिक्षा हो गया, विनिमयन भी होता है आपके पास में, जैसे एक्सचेंज व्यापार के अंदर होता है आपके पास में, परिवहन में, ट्रांसपोर्ट में, संचार सुविधाएँ भी हैं, यह भी विनिमय की बातें होती हैं आपके पास में। इनका उपयोग दूरी को दूर करने के लिए किया जाता है, जैसे डिस्टेंस जो है आपके पास में, आप जयपुर में बैठे हैं, मैं जोधपुर में बैठा हूं, आप लखनऊ में हैं, मैं कानपुर में बैठा हुआ हूं, तो यहाँ पर हम यातायात के माध्यम से हो, फोन के माध्यम से हो, इंटरनेट सेवा के माध्यम से हो, संचार माध्यम से हो, ज्यादा से ज्यादा जो यहाँ पे सेवाओं का वाणिज्यिक उत्पादन जो है वो किस लिए किया जाता है, तृतीयक क्रिया क्रियाकलापों के लिए किया जाता है। तो सेवा सेक्टर जो है, सर्विस इंडस्ट्री जो है, जिसमें हम तृतीयक क्रियाकलाप Tertiary activities देख पाते हैं, है ना, Quaternary देख पाते हैं और पंचम देख पाते हैं। तो इसमें आपके पास में सर्विस इंडस्ट्री में भी बेसिकली तीन प्रकार के अलग-अलग क्रियाकलाप हैं। तो तृतीयक में क्या आएगा, कोई व्यापार वाणिज्य बिजनेस करे, कोई थोक व्यापार है, कोई फुटकर व्यापार है आपके पास में, कोई परिवहन है, यातायात है, रेल है, सड़क है, जल है, वायु मार्ग से आप यातायात कर रहे हैं वह है, संचार कम्युनिकेशन है आपके पास में, इंटरनेट है, मोबाइल है, एटसेट्रा है, है ना, अन्य मौद्रिक है, बैंकिंग, बीमा है आपके पास में, अचल संपदा या व्यक्ति या फिर व्यावसायिक है ना, कोई भी आपके पास में पर्सनल या प्रोफेशनल कोई भी काम कर रहे, कोई भी सेवाएँ दे रही है, सारी क्या है आपकी तृतीयक क्रियाकलापों में आएगी। तो सर चतुर्थक में क्या आती है? सर चतुर्थक में जो आपके पास में इससे भी ज्यादा बेहतर सूचना आधारित अनुसंधान, रिसर्च डेवलपमेंट जो होता है, <clears throat> जो नॉलेज इकोनॉमी होती है वो इसमें आता है। सर पंचम क्रियाकलाप में क्या आता है? इसमें ज्यादा आपके पास में हायर मैनेजमेंट के, सीनियर मैनेजमेंट के, इनको गोल्ड कॉलर जॉब कहा जाता है, ये सारे निर्णय करता है, ये सारे परामर्शदाता है, ये सारे नी-, सारे नीति निर्धारक हैं, जो मुख्य मुख्य लोग हैं, जो मेन, जैसे आपके पास में सीईओ है, फाउंडर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, ये सब क्या है आपके पास में, ये भी तो इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंतर्गत आते हैं, पर इनके क्रियाकलाप पंचम मतलब क्विनरी एक्टिविटीज के अंतर्गत काउंट किए जाने। यहाँ तक क्लियर हुआ है? जल्दी से कमेंट करके बताओ कि हाँ अब खोपड़े में बैठ गई कि सर्विस सेक्टर तीन प्रकार की है, तृतीयक, चतुर्थक, पंचम। तृतीयक में लगभग लगभग सारी सेवाएँ आ जाती हैं, उससे ऊपर होती हैं आपके पास में सूचना आधारित व अनुसंधान विकास के आधारित क्रियाएँ, जिसको नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी के लिए कहा जाता है, वो चतुर्थक में आ जाती है। पंचम में सारे डिसीजन मेकर, सारे बॉसेस, जो सीनियर मैनेजमेंट है, जो नीति निर्धारक, निर्णायक हैं, जो विशेषज्ञ हैं, वो सब वहां बैठते हैं। गोल्डन कॉलर जॉब कहा जाता है, क्विनरी सेगमेंट कहा जाता है पंचम क्रियाकलापों को। जैसे मंत्री जी हो गए, जैसे कोई कंपनी का डायरेक्टर, सीईओ, फाउंडर वगैरह हो गए, वो सब लोग क्या है आपके पास, जैसे एक बड़ा ias कलेक्टर वगैरह हो गया, ये सब लोग क्या है आपके पास में, पंचम क्रियाकलाप करते हैं। मतलब फाइनल डिसीजन मेकिंग इन्हीं के हाथों में होती है, ठीक है, याद रखेंगे इस चीज को। अब हम वापस आते हैं तृतीयक सेक्टर के ऊपर। देखिए दोस्तों, तृतीयक सेक्टर के अंदर बेसिकली जो है व्यापार होता है। अभी हमने पढ़ा था अक्सर तृतीयक सेक्टर में व्यापार होता है, छोटा व्यापार, बड़ा व्यापार। तो ग्रामीण विपणन मार्केट वगैरह हो सकते हैं ना, अब रूरल मार्केट्स हो सकते हैं, छोटी मोटी हाट लगती है, छोटे मोटे बाजार है, मार्केट है, वो लगते हैं। तत्पश्चात आपके आवधिक विपणन भी हो सकता है कि हर इतवार, हर गुरुवार, हर रविवार मार्केट लगेगा आपके पास में इस एरिया के अंतर्गत। शहरी विपणन में बेसिकली क्या होता है आपके पास में कि मंडी निश्चित होती है, दुकान निश्चित होती है, चीजें बेसिकली जो है आवधिक या फिर टर्म बेस पे नहीं होती, परमानेंट बेस पे होती है। तो व्यापारिक केंद्र तीन प्रकार के हैं, ग्रामीण है, शहरी है और फिर है आवधिक। आवधिक मतलब एक टर्म स्पेसिफिक पे वो होगा, एक समय स्पेसिफिक पे वो होगा, गांव में, शहर में, कस्बों में, कहीं भी हो सकता है, राइट। ये सारी चीजें हमको समझ में आया। सो, अधिकांश ग्रामों में जो मंडियां देखने को मिलती है वो थोक मंडियां होती है, है ना। खुदरा बिक्री क्षेत्र भी कुछ कुछ वहां पे देखने को मिलता है। वे स्वयं शहरी केंद्र नहीं होते, बल्कि ग्रामीण लोगों के द्वारा उसमें अधिक मांग की जाने वाली वस्तु और सेवाओं का उपलब्ध करवाया जाता है। तो गांव में कौन सी चीजें बिकेगी, जो गांव वाले एरिया में बेसिकली सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा कंज्यूम की जा सकती है आसपास की बस्तियों में, आसपास के लोगों के द्वारा, है ना। तो यहाँ पे ज्यादा थोक व्यापार चलता है, है ना, जो खाद्य चीजों का हो, कपड़े का हो, या फिर आसपास में घर के अंदर खेतों के अंतर्गत यूज की जाने वाली चीजों का। इसके ऊपर बेसिकली अगर हम एक कदम आगे बढ़े तो आवधिक विपणन होता है, है ना, कि सर नियमित बाजार नहीं होता, आपके पास में लोग काम करते हैं, पर हर हफ्ते में एक बार या हर पंद्रह दिन में एक बार या हर महीने में एक बार वो बेसिकली क्या करते हैं, एक अस्थायी अंतराल के पश्चात जो है मार्केट लगेगा, मंडी लगेगी, सभी लोग आएंगे, अपना सामान खरीदेंगे और सब अपने गली मोहल्ले गांव ढाणी पहुंच जाएंगे। तो साप्ताहिक, द्विसाप्ताहिक कुछ भी हो सकता है आसपास के, है ना। अस्थायी रूप से बेसिकली जो संचित मांगों को पूरा करने के लिए ये कार्य किया जाता है। अब यह भी याद रखना है आपके पास में कि यहाँ पे जो दुकानदार होते हैं वो पूरे पूरे दिन जो है वो व्यवस्थित रहते हैं और एक बड़े क्षेत्र में जो है उनकी सेवाएं जाती है। जैसे आसपास के पांच दस गांव जो हैं यहाँ पे इकट्ठे हो जाएंगे, है ना। तो अब आप खाली एक छोटे मोटे कस्बे की या बस्ती की सेवाएं जो है आपूर्ति नहीं कर रहे, आप बड़े एरिया को, बड़े क्षेत्र को बेसिकली सेवाएं सर्विसेज दे रहे हैं। तत्पश्चात आता है शहरी विपणन, है ना। अर्बन एरिया में जो हमारे शहरों में मार्केट देखने को मिलता है सर, सबसे ज्यादा सबसे अधिक व्यापक रूप से यही जो है विशिष्ट शहरी सेवाएं देते हैं आपको। जैसे आप देखने की कोशिश करें, कोई विशिष्ट वस्तु चाहिए आपको, है ना, विशिष्ट सेवाएं चाहिए आपको, इन मार्केट्स में, शहरी मार्केट में जरूर देखने को मिलेगी। और तो और आपके पास में यहाँ पे आपको श्रम, लेबर से रिलेटेड, आवास से रिलेटेड है, है ना, आपके पास में तैयार या अर्ध तैयार, जिसको हम लोग कहते हैं ना कि रेडीमेड हो या फिर आपके पास में घर जा करके उस चीज को बनाया जा सकता है और बेहतर किया जा सकता है इत्यादि। शहरी मार्केट में बेसिकली आपको शिक्षण संस्थान भी अच्छे मिल जाएंगे, वकील, सलाहकार, चिकित्सक, डॉक्टर्स, वेटरनरी डॉक्टर्स, सारे प्रोफेशनल्स आपको अच्छे मिल जाएंगे वहां पे, ठीक है। Are we clear on this? तो सर मार्केटिंग होती है वो टर्सरी होती है, जिसमें सेवाएं दी जाती हैं, विपणन किया जाता है। तत्पश्चात मित्रों हम इसके आगे अगर बात करें फुटकर मार्केट है ना, छोटा मोटा मार्केट है आपके पास में, मशीनों की आवश्यकता नहीं होती है। थोक व्यापार, अब थोक व्यापार में क्या है आपके पास में, प्रोडक्शन करने वाला कोई है, कोई उसे खरीदेगा और बहुत ही बड़े लेवल पे मध्यस्थ व्यापारी जो है आपूर्ति करके बेसिकली क्या करेगा आपके पास में, आपूर्ति घरों के माध्यम से थोक व्यापार होता है। तो यहां पे खुदरा दुकानों के माध्यम से नहीं, खुदरा दुकान कौन सी, जो परचून की दुकानें अपने घरों के आसपास में हर गली में होती है ना, किराने की दुकान, उसको खुदरा कहा जाता है आपके पास में, रिटेल शॉप कहा जाता है। अब थोक का क्या मतलब हो गया, होलसेल, मतलब यहां पे आपके पास में स्टोरेज के लिए ज्यादा आवश्यकता चाहिए होगी आपके पास में, ठीक है ना। और यहां पे आपूर्ति श्रृंखला के अंतर्गत ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, याद रखेंगे। तो एक तो होता थोक व्यापार होता है और एक छोटा होता है आपके पास में खुदरा व्यापार, ठीक है। अब परिवहन भी सेवाएं ही है सर आप आपके पास में, जैसे आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जाना चाहते हैं, चाहे रेलगाड़ी से आ रहे हो, चाहे जहाज से आ रहे हो, चाहे सड़क से आ रहे हो, चाहे वायु मार्ग से आ रहे हो, ये तमाम आपके पास में इसमें जितनी भी वस्तुएं हैं, उत्पादन है, वितरण है, उपयोग है, ये सारा ही आपके टर्शरी एक्टिविटी के अंतर्गत आता है। तो परिवहन द्वारा बेसिकली कई बार चीजों का क्या होता है, मूल्य संवर्धन होता है, वैल्यू एडिशन होता है, दूरी कम होती है और गतिशीलता जो है हमारी बहुत ही बुनियादी आवश्यकता है, है ना। क्योंकि अगर हम गतिशील नहीं रहेंगे, हमारी मोबिलिटी नहीं रहेगी आपके पास में, तो हमारी आर्थिक क्रियाएं जो हैं उनमें कई गतिरोध पैदा हो सकते हैं। इसके उपपश्चात आपको बताना चाहता हूं कि परिवहन दूरी को इस प्रकार मापा जा सकता है, जैसे आप उन किलोमीटर्स में बेसिकली मापते हैं, है ना। समय, अ, समय दूरी या फिर किसी विशेष मार्ग पर यात्रा करने वाले समय में मांग सकते हैं, जैसे दिल्ली और बॉम्बे के बीच में लगने वाला समय, है ना। लागत मांग सकते हैं कि सर यहाँ पे अगर मैं ट्रेन से जाता हूं तो इतना पैसा लगेगा, है ना, किसी या फिर हवा से जाता हूं तो इतना लगेगा। सो परिवहन के साधन में चयन में समय लागत है आपके पास में, अलग-अलग हिसाब से हम जो है इन क्राइटेरियाज को, परिवहन के साधनों को, संसाधनों को मान सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं समकालिक रेखाओं के आधार पे कि मानचित्र पर बेसिकली कई सारी समकालिक रेखाएं देखने को मिलती हैं, ठीक है ना। समकालिक रेखाएं स्थानों को जोड़ने के लिए उन पहुंचने में लगने वाले समय के संदर्भ में समान रूप खींची जाती है आपके पास में, ठीक है ना। इनको आइसो टाइम्स भी कहा जाता है आपके पास में, ये इस टाइम के ऊपर, ये इस टाइम के ऊपर, ये इस टाइम जोन के ऊपर। I hope this is point clear, ठीक है। परिवहन वाला पॉइंट आपके पास में क्लियर है। संचार भी सेवाएं हैं, संचार के अंतर्गत आप बहुत सारा आविष्कार करेंगे आपके पास में, ठीक है ना। और इसमें बेसिकली जो है पहले आप जानवरों का प्रयोग कर रहे थे, अब नाव, सड़क, रेल और हवाई मार्ग का प्रयोग करेंगे, है ना।
पहले घोड़ा गाड़ी से जा रहे थे, बैलगाड़ी से जा रहे थे, अब आप सड़क से, रेल से बेसिकली जा रहे हैं, फ्लाइट से जा रहे हैं, कम्युनिकेशन बेहतर है आपके पास में। आज तो सैटेलाइट और रेडियो कम्युनिकेशन का समय हो चुका है, ठीक है ना, ये और भी बेहतर है। पहले देखो तार से, चिट्ठी से, डाकघरों से सारी जो सूचनाओं का आदान प्रदान होता था, अब उसमें और भी बेहतर प्रबंधन हो चुका है, है ना। मोबाइल, टेलीफोनी और हालिया इंटरनेट के कारण तो संचार सुविधाएं और भी बेहतर हो चुकी है आपके पास। पहले तो देखो टेलीग्राफ, मोर्स कोड, टेलेक्स, ये लगभग अतीत की बातें बन चुकी है। अब ये बेसिकली चीजें ज्यादा यूज ही नहीं होती। देखिए इसमें भी इनोवेशन, नवाचार लगातार हो रहा है आपके पास में, ठीक है। अब हम लोग सेवाओं की तो बात कर ही चुके हैं कि सर आपके पास में एक निम्न क्रम की सेवाएं होती हैं, जैसे किराने की दुकान, लॉन्ड्री, है ना, अधिक सामान्य और व्यापक है आपके पास में। उच्च क्रम की सेवाएं जैसे कोई अकाउंटेंट है, कोई चिकित्सक है, कोई सलाहकार है, यह बेसिकली क्या है, अधिक विशिष्ट है। यहाँ पे पढ़ाई लिखाई, ट्रेनिंग, विशेषज्ञता हासिल करनी ज्यादा जरूरी होती है, ठीक है ना। ये तो कोई भी चला सकता है नॉर्मल किराने की दुकान, तो खरीदना सामान और बैठना दुकान पे, पर यहाँ पे पढ़ाई लिखाई, विशेषज्ञता, है ना, ये सारी चीजें चाहिए। अति विशिष्ट लोग होंगे सर ये जो सेवाएं प्रदान करने वाले हैं आपको। शारीरिक श्रम बेसिकली किया जाता है, वो भी बेसिकली आपके पास में रोजगार के लिए जो किया जाता है, है ना। कोई गार्डनर है, कोई नाई है, कोई हाउसकीपर है, है ना, कोई मुंबई में जो डब्बा देने वाले हैं, ये भी एक एग्जांपल है। ये भी क्या कर रहे हैं, टर्सरी सेक्टर है, ये शारीरिक श्रम कर रहे हैं आपके पास में। कोई मानसिक श्रम कर रहा है, मैं शिक्षक हूं, मैं टीचर हूं, मैं ट्यूशन पढ़ाता हूं। कोई अधिकारी है वो सुबह से लेकर के शाम तक बेसिकली जो है प्रशासनिक व्यवस्थाओं में व्यस्त रहता है। कोई वकील है वो कोर्ट में अपनी सेवाएं दे रहा है। कोई डॉक्टर जो चिकित्सा क्षेत्र में हॉस्पिटल में अपनी सेवाएं दे रहा है। ये सब क्या है, सर्विस है। ये सब क्या है, टर्सरी इंडस्ट्री है। इन चीजों को याद रखेंगे, याद रखेंगे। चाहे अग्निशमन का कार्य हो, ये भी उसी के अंतर्गत ही आता है। या चाहे प्रोफेशनल सर्विसेज हो, ये भी उसी के अंतर्गत ही आती है। चाहे इंजीनियर हो, है ना, लॉयर्स हो, मैनेजर्स हो, ये सारी की सारी उसी के अंतर्गत आने वाली टर्सरी तृतीयक सेवाओं के अंतर्गत ही जानी जाती हैं। कुछ व्यक्तिगत सेवाएं भी होती है सर आपके पास में। तो लोग अपने जीवन को सुविधाजनक बनाने के लिए श्रमिक रोजगार की तलाश में ग्रामीण क्षेत्रों से पलायन करते हैं और वे घरेलू सेवाओं में जैसे हाउसकीपर, रसोईया, माली के रूप में शहरों में आकर के कार्य करते हैं। याद रखना ये असंगठित है। असंगठित मतलब यहाँ पे कार्य करने के लिए कोई आपके पास में क्वालिफिकेशन नहीं है, कोई पर्टिकुलर जॉब सिक्योरिटी नहीं है, कोई पेमेंट नहीं है, कैश में भी हो रहा है, कभी हो भी रहा है, कभी नहीं भी हो रहा है, इनके अधिकारों की रक्षा नहीं है, कहीं रजिस्ट्रेशन नहीं है, ठीक है ना, फला फला। सो अगेन बॉम्बे के अंदर जो डिब्बा वाला है वो पूरे शहर में हर रोज लगभग पौने दो लाख लोगों को बेसिकली क्या है, डिब्बा प्रदान करते हैं ये डिब्बा वाले से। तो ये क्या है आपके पास में, कहीं ना कहीं बॉम्बे के आसपास के गांव में लोग रह रहे थे, है ना, अर्बन सबअर्बन एरियाज में, और मुंबई में आकर के ये क्या कह रहे हैं, अपनी व्यक्तिगत सेवाएं, पर्सनल सर्विसेज दे रहे हैं। यहां तक पॉइंट क्लियर है आपके पास में, ठीक है। पर्यटन है आपका, पर्यटन भी बेसिकली जिसको हम टूरिज्म कहते हैं, है ना, यह पर्यटन वह यात्रा है जो व्यवसाय के बजाय मनोरंजन का उद्देश्य है। मतलब आप यहाँ पे कोई इकोनॉमिक गेन नहीं करना चाहते कि यार कहाँ गए थे कि सर मैं अभी ऊटी जाके आया, सर मैं महाबलेश्वरम जाके आया, मैं गोवा जाके आया, मैं लक्षद्वीप जाके आया, ठीक है, तो क्या करने गए थे वहां पे? सर मनोरंजन के लिए गया था, राइट। तो अच्छा, इसके कारण भी तो नौकरियां पैदा होती हैं, हॉस्पिटैलिटी है, होटल्स है, रिजॉर्ट्स है, टूरिस्ट है, गाइड है, इनको भी तो बेसिकली जो है अच्छा खासा बेसिकली पैसा मिलता है। बिल्कुल सर। तो यहाँ पे लगभग 250 मिलियन नौकरियां पूरे विश्व में देखने को मिले और आपके पास में कई बार तो घरेलू उत्पाद जीडीपी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा जो है इस पर्यटन इंडस्ट्री से आता है, इस तरह की गतिविधियों से आता है। तो महत्वपूर्ण हुई कि नहीं हुई? आप कोई खुदरा व्यापार है ना, पर्यटन कहीं पे भी आप जा सकते हैं, कोई मार्केट के लिए चला गया है, कोई शिल्प के लिए चला गया है, कोई यहाँ पे जो है आपके पास में आ, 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 जैसे अपन मनोरंजन के लिए चला गया है, इत्यादि इत्यादि, कई सारी चीजों के लिए जा सकते हैं। पर्यटन धार्मिक भी हो सकता है, ठीक है। चलिए अब हम लोग दोस्तों बात करते हैं एक और महत्वपूर्ण बिंदु के ऊपर, और ये महत्वपूर्ण बिंदु जो है इस बार हम जो लेके आए हैं दोस्तों वो है जलवायु वाला। कि सर ठंडे क्षेत्रों में जो लोग हैं वो अधिकांश समुद्र के तटों पर छुट्टियां मनाने के लिए जरूर जाते हैं। तो देखो सारे के सारे यूरोपियंस बेसिकली कहाँ पे आते हैं? कोस्टल एरियाज में आते हैं, हैं? जो ट्रॉपिकल एरियाज में आते हैं, क्योंकि उनके यहाँ पे सर्दियां पड़ रही हैं, उनके यहाँ पे बर्फ पड़ रही है, है ना, सहन नहीं हो रही है, वो आ जाएंगे बेसिकली कहाँ? मालदीव में, लक्षद्वीप में, पटाया में, बैंकॉक में, थाईलैंड में घूमने आएंगे यहाँ पे, ठीक है ना। तो यूरोप है आपके दक्षिणी भूमध्य सागरीय पर्यटन का एक बहुत ही ज्यादा महत्व देखने को मिलता है। तो ये भी एक तृतीयक सेवाएं ही हैं जो हम बेसिकली हॉस्पिटैलिटी के माध्यम से दे पा रहे हैं। सीनिक ब्यूटी वहां पे लोग देख रहे हैं, है ना, पहाड़, झील, समुद्र इत्यादि इत्यादि, ये सारी चीजें परिदृश्य लैंडस्केप के लिए बेसिकली लोग आते हैं हमारे पास में, ठीक है ना। इतिहास के लिए, कला के लिए आप ये सारी चीजें जो कर रहे हैं, है ना, महलों को देख रहे हैं आपके पास में, है ना, तो लोग ये सारा का सारा जो आनंद उठा रहे हैं, this is this is tertiary sector. ये क्या है? तृतीयक क्षेत्र है आपके पास में। संस्कृति से अर्थव्यवस्था जुड़ी हुई है, देख लो, संस्कृति नेचर को जान रहे हैं और उससे हमारी अर्थव्यवस्था भी आपस में वेल कनेक्टेड है, वेल कनेक्टेड है। यही नहीं, तुम्हें पता है अमेरिका में कोई आदमी बीमार पड़ता है ना, तो एक नॉर्मल आदमी का लगभग पचास हजार डॉलर, एक लाख डॉलर ऐसा बिल आता है। सारी व्यवस्थाएं हैं वहां पे, हर चीज की जांच होती है वगैरह वगैरह, और बहुत ही लंबा चौड़ा बिल। अगर वहां पे कोई आदमी को डेंटल इंप्लांट लगाना है तो हमारे यहाँ पे कितने में लगता है? पच्चीस हजार, पचास हजार में, है ना, दांत का काम हो जाता है उसका सही, ठीक है। अब जाओ अमेरिका में लगाने के लिए, तो मेरे एक मित्र हैं, उनके समस्या हो गई थी, वो लंदन में बैठे हुए कि बोले मैं डॉक्टर के पास गया, खाली कंसल्ट करने की फीस जो है उसने मेरे से ले ली है 500 यूरो। सर 500 यूरो बहुत ही ज्यादा कॉस्ट हो गई सर, ठीक है। उसने पूरा का पूरा दो दिन कंसल्ट करके तीसरे दिन रिपोर्ट दी और फिर बताया कि आपकी डेंटल सर्जरी होगी और उस सर्जरी के लिए बेसिकली जो है आपको बारह हजार यूरो जो है आपका खर्चा आएगा और ट्वेल्व के यूरो आप सबमिट कराना होगा, और वो भी पहले एक हफ्ते पहले जमा कराना होगा, फिर हम डेट देंगे कि किस दिन ऑपरेशन होगा आपका। सर ट्वेल्व के यूरो बोले भाई मैं कमाता ही महीने के चार हजार हूं, मतलब वहां की करेंसी में, मतलब तीन महीने अगर मैं कुछ ना खाऊं कुछ ना पीऊं, सड़क पे भी रह जाऊं तो भी सरकार टैक्स काट करके बेसिकली जो है ले जाएगी इसमें से आधा तो, है ना। तो बोल रहे हैं कि भाई समस्या क्या है, इससे अच्छा क्या कहिए, मैंने पच्चीस तीस हजार रुपए का इंडिया का टिकट किया, आने का जाने का पचास हजार में टिकट मिल गया भाई मेरे को एक तो ओके। फिर मैंने दुनिया दिल्ली में एक डॉक्टर को बुक किया और उस दिल्ली के डॉक्टर ने बोला कि भैया मैं हो, लगता तो अपने पचास सत्तर हजार रुपए पर मैं तुम्हारा चालीस हजार में काम कर दूंगा, तुम मेरे पुराने मिलने वाले हो, तुम्हारे पिताजी मेरे दोस्त है, ठीक है। तो उसने उनका इलाज कर दिया, तो पचास हजार आने का, पचास हजार डॉक्टर का, परिवार से मिलके गया दो दिन और बेसिकली वापस वो रिटर्न भी हो गया। तो उसके तो बेसिकली क्या हो गया आपके पास। अच्छा, कई लोग ऐसे सस्ते इलाजों के लिए भी भारत से आत, भारत में आते हैं। तो स्विट्जरलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, भारत है, यहाँ की जो चिकित्सा सेवाएं है ना वो बहुत ही बढ़िया है। जैसे रेडियोलॉजी है, हमारी हेल्थ सर्विसेज है, हमारे ऑपरेशन है, हमारी कार्डियोवैस्कुलर जो भी जितने भी हार्ट से रिलेटेड ऑपरेशन है भारत में सबसे सस्ते होते हैं दोस्तों ये, और दुनिया में बहुत महंगे। लोग बेसिकली बोले कि सर इस इतनी कॉस्ट है अमेरिका और यूरोप में कि सर दो बार आदमी पुनर्जन्म ले ले, बचपन से लेकर के बूढ़ा हो जाए, इतनी कॉस्ट बेसिकली जो उसके लालन पालन में नहीं लेके जितनी बेसिकली ऑपरेशन में लग जाए, ठीक है ना। सो इसलिए इसकी गुणवत्ता बहुत ही अच्छी है, ये अफोर्डेबल है, इसलिए लोग आते हैं। तो हमारे यहाँ मेडिकल टूरिज्म भी होता है। क्या होता है? क्या होता है? चिकित्सा के लिए भी पर्यटन होता है, लोग बाहर से आते हैं। किसके लिए आए थे? इंडिया इलाज करना है तो चलो थोड़ा घूम भी लिया आसपास में, ठीक है। तो सर चिकित्सा पर्यटन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके पास में, यह भी हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग चतुर्थक क्रियाकलापों पे आते हैं। हेडिंग लगाओ, चतुर्थक क्रियाकलाप, इसको Quaternary एक्टिविटी कहेंगे। ये knowledge-based एक्टिविटी होगी। यहां पे आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा जो है अनुसंधान, विकास और इनके ऊपर ज्ञान और तकनीक कौशल के ऊपर ध्यान दे रहे हैं। तो ये देखो जितने भी रिसर्चर्स होते हैं, लैब, लैब कोट, एप्रॉन वगैरह के, ये जितने भी जो लोग आपके पास में विज्ञान को लेकर के लगातार कार्य करते रहते हैं, अनुसंधान करते रहते हैं, है ना। कोई रिसर्चर है, कोई पीएचडी है, कोई पोस्ट डॉक्टरल फेलो है, कोई है ना साइंटिस्ट है आपके पास में, तो ये सभी लोग क्या है, किसमें आएंगे ये ये आपके पास में रिसर्च करने वाले, आर एन डी करने वाले, ये सब चतुर्थ क्रियाकलापों के अंतर्गत आएंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण है रिसर्च, महत्वपूर्ण है। कोविड में हमको पता चला ये सारी चीजें कि सर कितना टाइम लग रहा था वैक्सीन आने में, वैक्सीन इतनी महंगी बन रही थी, सारा काम रिसर्चर्स का है, है ना। हम बस घरों में बैठे थे बंद होकर के, कब वैक्सीन मिले भगवान, कब बेसिकली लॉकडाउन खुले, थैंक्स टू देम, है ना। तो आज थैंक करके कमेंट में बता देना, सबसे इंपॉर्टेंट बेसिकली काम कर रहे हैं ये लोग। अपना हर काम इंपॉर्टेंट है, कृषक का भी बेसिकली प्राइमरी एक्टिविटी इंपॉर्टेंट है, उतना ही बेसिकली इनका भी महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। यहां पे जो है इस क्षेत्र में आर्थिक विकास को लेकर के सबसे ज्यादा प्राथमिकता दी जाती है कि कैसे मैं एक डब्बा टीवी तो है, मैं कैसे बेसिकली एक एलईडी टीवी बना दूं, है ना।
बटन को मैनुअली तो बंद कर रहा हूं, कैसे मैं रिमोट के माध्यम से बंद कर सकता हूं उसको, है ना। मैं ब्लैक बोर्ड पे तो लिख पा रहा हूं, कैसे मैं एक डिजिटल बोर्ड बना दूं कि ऑनलाइन लाखों बच्चे पढ़ पाए उससे। बात तो सही है, किसने, एक रिसर्चर ने सोचा होगा ना, कहीं ना कहीं आइडिया हाइपोथेसिस माइंड में आया होगा, एक्सपेरिमेंट्स किए होंगे, प्रोडक्ट्स बनाए होंगे। तो विकसित अर्थव्यवस्थाओं में आधे से ज्यादा जो कर्मचारी हैं वो ज्ञान क्षेत्र में, नॉलेज इकोनॉमी में काम करते हैं। आज अमेरिका एक नॉलेज इकोनॉमी है। अमेरिका कोई फैक्ट्री में वहां मजदूर ज्यादा काम नहीं करते, वो सारा का सारा चाइना को, इंडिया को और एशिया को आउटसोर्स कर देता है। जितना भी ये मैनुअल काम होता है, मजदूरों वाला काम होता है, तुम लोग करो, है ना। इसलिए चाइना को दुनिया की जो है क्या कहा जाता है, फैक्ट्री भी कहा जाता है। अमेरिका ने तो चाइना को इतना बड़ा किया है। हुँ? अब वो इंडिया की तरफ देख रहा है, और इंडिया को भी बेसिकली क्या कहा जाता है, इंडिया पर जाना नहीं चाह रहा। इंडिया क्या चाह रहा है आपके पास में, इंडिया सर्विस सेक्टर में, इंडिया इस Quaternary सेक्टर में आगे जाना चाह रहा है। रिसर्च को लेकर के कितना कोशिश कर रहे हैं, आईआईटीज बना रहे हैं, एम्स बना रहे हैं, आईआईएससी बना रहे हैं, सीएसआईआर बना रहे हैं, ये सारा काम हम लोग कर रहे हैं। Why do we do that? Chandrayaan भेज दिया, गगनयान भेजने वाले हैं, व्योम मित्र भेजने वाले हैं, why do we do that? Sir ये सारा क्या है, चतुर्थक क्षेत्र है, Quaternary सर्विसेज है, knowledge-based सर्विसेज है। समझ में आई तुमको? समझ में आई कि नहीं आई? सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहे हो, रिसर्च कर रहे हो, कई सलाहकार है आपके पास में, बड़े हायर फाइनेंशियल सर्विसेज जो दे रहे हैं, ये कौन है? रिसर्च करके जो है कौन से म्यूचुअल फंड में बेसिकली जो है पैसा डालना चाहिए। फाइनेंशियल एसेट्स की बात करें, जो संख्या जो आपके पास में सांख्यिकी विद होते हैं, स्टैटिस्टिशियन जिनको कहा जाता है, रिसर्चर्स है ये सारे के सारे, ठीक है। चतुर्थ क्षेत्र खोपड़ी में घुसा, खोपड़ी में घुसा, पर तो कुछ Tertiary सेक्टर के कार्य जो हो सकते हैं, जो सेवाएं हैं, उनको हम चतुर्थ क्षेत्र में भी काउंट कर सकते हैं, उनको आउटसोर्स किया जा सकता है। बिल्कुल सर, तो वह संसाधनों से बंधे हुए नहीं है, याद रखना, है ना। तृतीयक में तो हम खाली सेवाएं दे रहे हैं, पर यहां पे नॉलेज बेस्ड, ज्ञान से संबंधित सारी सेवाएं दे रहे हैं आपके पास में, ठीक है। ये बाजार से लोकलाइज्ड नहीं है, है ना। जैसे अभी यहां पे मैं जो सर्विसेज दे रहा हूं आपके पास में, ये क्या एक तरह की तृतीयक सेवाएं हैं, है ना। पर अगर मैं आपको स्कूलों में आके पढ़ाऊं तो तृतीयक सेवाएं हैं, ट्यूशन पढ़ाऊं होम पे तो तृतीयक सेवाएं हैं। अभी जो मैं दे रहा हूं आपको स्पेशलाइज्ड है, पूरा नॉलेज, पूरा रिसर्च, सारा कुछ करके आपको दिया जा रहा है। कैसी हो गई? Quaternary, है ना। तो जैसे आपके भवन है, प्राथमिक विद्यालय, विश्वविद्यालय, कक्षा, अस्पताल के डॉक्टर है वगैरह वगैरह, थिएटर के अंतर्गत है, लेखांकन है, ब्रोकरेज फॉर्म्स वगैरह जो होती है आपके पास में, ये सारे क्रमिक जो है वो क्या होंगे आपके पास में, चतुर्थ क्षेत्र में आएंगे, राइट। तृतीय क्षेत्र से कुछ सिमिलैरिटीज हो सकती हैं, पर वो संसाधनों से बंधे हुए नहीं है, वो पर्यावरण से प्रभावित नहीं होते हैं, वो किसी एक बाजार में कि ये उसी एरिया में होगा उसी एरिया में होगा, नहीं, ये कहीं भी हो सकते हैं, ये कहीं भी स्थापित हो सकते हैं। फिर पंचम क्रियाकलाप जिनको क्विनरी एक्टिविटी कहा जाता है। क्विनरी कौन है? Intellectually based macro level activities, है ना। छोटा मोटा अगर मैं बैंक में क्लर्क हूं या मैनेजर हूं, Tertiary सेक्टर।
है ना। अगर मैं म्यूचुअल फंड आपके पास में स्टॉक ब्रोकर का बेसिकली एक बड़ा सा एनालिस्ट हूं, Quaternary सेक्टर, चतुर्थ क्षेत्र। पर अगर मैं हूं आरबीआई का गवर्नर, अगर मैं हूं कोटक बैंक का चेयरमैन, मैं कौन हूं? नीति निर्माता, नीति निर्धारक, निर्णय कर्ता। अब मैं क्या हो गया? पंचम क्रियाकलाप में हूं। क्या बोला जाएगा इसको? क्विनरी सेक्टर, क्विनरी सेक्टर, पंचम क्रियाकलाप। यहां पे निर्णय निर्माता, नीति निर्माता, उच्चतम स्तर का बेसिकली जो है कार्य करने वाले लोग होंगे, है ना। तो यहां पे बेसिकली क्विनरी सेक्टर में क्या होंगे? इनको गोल्ड कॉलर जॉब कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? गोल्ड कॉलर जॉब कहा जाता है। बहुत ही माइन्यूट डिसीजन मेकिंग होती है, सूक्ष्म रूप से उद्योगों से थोड़ा सा भिन्न है। जैसे एक उद्योग देखेंगे आप लोग, है ना, कोई भी इंडस्ट्री देख लीजिए, कोई भी इंडस्ट्री देख लीजिए आप, आ, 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 जैसे रिलायंस, रिलायंस में काम करने वाला एक नॉर्मल सा मैनेजर या टाइपिस्ट या कंप्यूटर ऑपरेटर, सर ये तृतीयक सेक्टर है, है ना, सेवाएं दे रहा है वो, पर रिलायंस के मालिक अंबानी जी सारी नीति निर्माता वो कर रहे हैं, किसको एक्वायर करना है, कंपनी का फ्यूचर क्या होगा, बोर्ड पे क्या होगा, स्टॉक पे क्या होगा, क्या नहीं होगा, सारी वो चीज निर्धारित कर रहे हैं, राइट। सो वो नीति निर्माता है और उच्चतम स्तर है, ये पंचम क्रियाकलाप होता है। तो आई विश कि आप एक दिन पंचम क्रियाकलाप वाली एक्टिविटीज तक भी पहुंचे, आप भी नीति निर्माता बने। ias, सेक्रेटरी, सचिव, कैबिनेट सेक्रेटरी, प्रधानमंत्री, कैबिनेट मिनिस्टर कौन है? पंचम क्रियाकलाप है। समझ में आई तुम लोग को? अब क्यूनरी एक्टिविटीज में आपके पास में नए और मौजूदा विचारों का निर्माण, पुनर्व्यवस्था या व्याख्या पर ध्यान होता है, ठीक है ना। तो जितनी भी आपके पास में निर्णय जो है, है ना, कि किस दिशा में बाकी के सारे सेक्टर काम करे, वो <laughs> आपके क्विनरी सेक्टर पंचम क्रियाकलापों में तय किया जाता है, गोल्ड कॉलर जॉब कहा जाता है, है ना। न्यू टेक्नोलॉजी पे, नई तकनीकों पे ये सबसे ज्यादा जो है फोकस करते हैं। तो यहां पे याद रख सकते हैं वो तृतीयक क्षेत्र का ही एक उपखंड का प्रतिनिधित्व करते हैं जो वरिष्ठ व्यावसायिक अधिकारी, सरकारी अधिकारी, अनुसंधान वैज्ञानिक, वित्तीय कानूनी सलाहकार आदि के रूप में उच्च भुगतान वाले कौशल का प्रतिनिधित्व करते हैं, है ना। एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हमारे आसपास में भाई दोस्त कोई न कोई होगा आप तुम्हारा, तृतीयक सेक्टर पर गूगल का जो सीईओ है, है ना, माइक्रोसॉफ्ट का जो सीईओ है, है ना, Sundar Pichai, Satya Nadella and all, sir ये हो गया आपका पंचम क्रियाकलाप। अब ये पूरा अल्फाबेट कैसे चलेगा, विंडोज कैसे चलेगा, गूगल कैसे चलेगा, उन सभी चीजों को ये तय करते हैं, ठीक है। तो उन्नत अर्थव्यवस्थाओं की संरचना में इनका महत्व है, बिल्कुल है सर। आज अंबानी, अडानी, टाटा, बिरला ये है भारत में, तभी तो भारत चल रहा है ना। तो इन लोग का पंचम क्रियाकलापों का योगदान है कि नहीं है? बहुत है गुरुजी। अच्छा, एक शब्द आता है आउटसोर्सिंग। आउटसोर्सिंग या फिर कॉन्ट्रैक्टिंग का क्या मतलब है? कि इसकी दक्षता में सुधार और लागत को कम करने के लिए बाहर की एजेंसी को काम दे दिया। जैसे अमेरिका मैन्युफैक्चर नहीं करना चाहता, अमेरिका कह रहा है कि भाई मैकडोनल्ड तो मेरा रहेगा, पर मैकडोनल्ड की फ्राइज को पैक करने के लिए लिफाफा चाहिए, चाइना को बोलेगा बनाओ।
आइसक्रीम को पैक करने के लिए प्लास्टिक का कप चाहिए, बोलेगा बनाओ। आइसक्रीम खाने के लिए डंडी चाहिए होगा, बोला बनाओ। मशीन चाहिए होगा, बोला बनाओ, है ना। प्रोडक्ट उनका, निर्णय उनका, सोफिस्टिकेशन उनका, बट अपनी लागत को कम करना। अमेरिका में घंटे का बेसिकली दो डॉलर लेगा कोई आदमी और वहां पे पूरे दिन का एक डॉलर लेगा कोई आदमी, है ना। तो गरीब देशों को, जैसे बांग्लादेश है, जैसे एशिया है, है ना, चाइना है, इन लोगों को बेसिकली ये लोग ऑर्डर दे देते हैं, आउटसोर्सिंग कहते हैं। तो विदेशी स्थानों पे काम स्थानांतरित कर दिया जाता है, इसको ऑफशोरिंग भी कहा जाता है, है ना। ऑफशोरिंग आउटसोर्सिंग दोनों का उपयोग साथ साथ में भी किया जाता है। ऑफशोर मतलब अपतट, है ना, हमारे देश से, हमारे कॉन्टिनेंट से कहीं और, समुद्र पार कहीं और, ऑफशोर बेसिकली जो है दूसरे, जैसे दुबई की एक कंपनी भारत को काम दे दे, अमेरिका की एक कंपनी भारत को काम दे दे, ये क्या है? ऑफशोरिंग है, आउटसोर्सिंग है। सूचना प्रौद्योगिकी में होता है, ह्यूमन रिसोर्सेज में होता है, कस्टमर केयर में ये काम होता है, कॉल सेंटर सर्विसेज ये काम में होते हैं आपके पास में। कई बार जो मैन्युफैक्चरिंग और इंजीनियरिंग में भी ये काम में, काम में लिए जाते हैं, बिल्कुल सर, ठीक है। आउटसोर्सिंग समझ में आया। केपीओ क्या है? नॉलेज प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग, है ना। और केपीओ और बीपीओ क्या है आपके पास में? बीपीओ है बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग, है ना। ये सारी चीजें आपको क्लियर हैं। अच्छा, इस क्लास की पीपीटी कहां से डाउनलोड करेंगे? टेलीग्राम हैंडल से, जगदीश जांगिड़ सर पीडब्ल्यू से। और हाँ, ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताना कि इस क्लास के अंत तक प्राइमरी, सेकेंडरी, Tertiary, Quaternary और क्विनरी सारी एक्टिविटीज क्लियर है क्या? बता पाओगे? एक बार मेरे को कमेंट करके बताओ पांचों एक्टिविटी में क्या-क्या कार्य होता है, जल्दी से कमेंट करके बताना। और आप कौन सी एक्टिविटी में जाना चाहेंगे, ब्लैक कॉलर, व्हाइट कॉलर या फिर गोल्ड कॉलर जॉब के अंतर्गत। With this being said, thank you, जय हिंद, सर्वदा शक्तिशाली and God bless you all. I will see you on the next Thursday again with the interesting lesson. Thank you.